हाँ तो नमस्कार प्यारे साथियों, DJ sir क्लासेज के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है, अभिनंदन है। चलिए हम बात कर रहे थे राजस्थान के इतिहास के। राजस्थान के इतिहास के अंतर्गत हम पढ़ रहे थे आमेर का इतिहास। आमेर के इतिहास के अंतर्गत अपने काफ़ी कुछ पढ़ लिया था और काफ़ी कुछ पढ़ने के पश्चात हम बात कर रहे थे किसकी, सवाई जयसिंह के बारे में। किसकी बात कर रहे थे भाई? सवाई जयसिंह के बारे में बातें कर रहे थे। एक एक चीज़ को ध्यान से सुनना, पूरा समझ में आता। रिवाइज कर रहा हूँ तुम्हारे से कम पहले वाला से आपको जोड़ना चाह रहा हूँ, ठीक है। और इसी के बाद अब नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट लेंगे या कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। चलो सवाई जयसिंह की बात करें तो सवाई जयसिंह कहा जाता है कि यहाँ शासनकाल माना जाता है कितने, कब से कब तक माना जाता है? सत्रह सौ से लगाकर सत्रह सौ तियालीस तक। कब से कब तक माना जाता है भाई इसका शासनकाल? सत्रह सौ से लेकर सत्रह सौ तियालीस तक शासनकाल माना जाता है। इसके पिता विशन, इसके पिता विशन सिंह थे। इसके पिता कौन थे? इसके पिता चलेगा, इसके पिता कौन थे भाई? विशन सिंह। विशन सिंह का पुत्र था ये, है ना। विशन सिंह थे। इसका वास्तविक नाम या मूल नाम क्या था? विजय सिंह, अर्थात विजय सिंह इसका नाम था। इसका छोटा भाई का नाम, इसके भाई का नाम क्या था? एक दिन औरंगजेब के दरबार में अपने पिता के साथ चला जाता है। किसके साथ चला जाता है ये? औरंगजेब के दरबार में अपने पिता के साथ चला जाता है। औरंगजेब इससे बात करता है। बात करते हुए कहा जाता है जब औरंगजेब इससे बातें करता है तो इतना ये इतना वाकपटु था कि औरंगजेब को बातों में बातों में पटा लेता है, प्रभावित कर देता है। मतलब पटाने का मतलब क्या है यहाँ, प्रभावित कर देता है। अब प्रभावित कर देता है प्यारे दोस्तों, जब प्रभावित कर देता है तो कहा जाता है कि औरंगजेब पहले वाला था मिर्जा राजा जयसिंह। एक राजा हुआ है मिर्जा राजा जयसिंह। कौन हुआ है? मिर्जा राजा जयसिंह पहले हुआ। उससे भी ज्यादा इंटेलिजेंट समझता है किसको? इसको, जयसिंह समझता है। भाई छोटा सा बालक है, दस साल का बालक है, तो क्या मानता है ये? सवाया। सवाया का मतलब समझते हो आप क्या होता है? एक से अधिक, है ना। सवाया का मतलब क्या, क्या बोल रहे हैं? सवाई नहीं, सवाया। सवाया का मतलब है एक से अधिक, यानी कि एक और एक का चौथा पार्ट और उसमें मिला दिया जाए तो एक सौ पच्चीस परसेंट है ना, सीधी बात ये। चलिए भाई, इस कारण औरंगजेब के द्वारा इसका नाम तो क्या कर दिया, सवाई जयसिंह। सवाई की तो उसको उपाधि दी और जयसिंह से अधिक टैलेंट था, पहले वाले जयसिंह से अधिक टैलेंट था, इस कारण इसका नाम क्या कर दिया, विजय सिंह से क्या कर दिया, जयसिंह। इस कारण इसको और सवाई की उपाधि दी गई। क्या दी गई भाई? सवाई की उपाधि दी गई। किस उपाधि दी गई इसको? सवाई की उपाधि दी गई। समझ में आ गया। इसके पश्चात देखिए क्या कंडीशन होती है, जब से इसको क्या कहने लगते हैं, सवाई जयसिंह, अर्थात अपने नाम, इसका मूल नाम तो क्या था, विजय सिंह। विजय सिंह के स्थान पर इसका नाम क्या कर दिया गया, सवाई जयसिंह कर दिया गया। उपाधि किसने दी? औरंगजेब ने। इसके पश्चात बात करें तो इसी ने सात मुगल बादशाहों की सेवा की। कितने? सात मुगल बादशाहों की सेवा करने वाला ये शासक माना जाता है। कौन?
जयसिंह। सवाई जयसिंह ने सात मुगल बादशाहों की सेवा की। सबसे पहले जो आता है आपका औरंगजेब, बहादुर शाह, जहांदार शाह, उसके पश्चात फर्रुख शियर, रबी उद दर्जात, रबी उद्दौला और उसके पश्चात जो आता है मोहम्मद शाह रंगीला। इन सात मुगल बादशाहों की बादशाहों की सेवा करने वाला आमेर का शासक कौन है भाई? सवाई जयसिंह। के पश्चात बात करें तो यहाँ पर मुगल और उत्तराधिकार संघर्ष, मुगल अर्थात औरंगजेब था, उसके दो बेटे थे, बेटे तो और भी थे, लेकिन यहाँ पर जो उत्तराधिकारी संघर्ष हुआ दो में हुआ। कितने में हुआ? दो, एक तो आजम और एक मुअज्जम। कौन था प्यारे दोस्तों? एक तो आजम और एक मुअज्जम। यहाँ पर सवाई जयसिंह मुअज्जम का साथ देता है। किसका साथ देता है? मुअज्जम का साथ देता है और मुअज्जम का साथ देता है। और इसका छोटा भाई था जो विजय सिंह था, वो किसका साथ, सॉरी मुअज्जम का, ये सवाई जयसिंह तो आजम का साथ देता है और जबकि मुअज्जम का साथ कौन देता है? इसका भाई। समझ में आ गया? और इस, इसमें विजय कौन होता है? इसमें मुअज्जम की विजय हो जाती है और मुअज्जम शासक बन जाता है। किसके नाम से? बहादुर शाह के नाम से कहाँ का मुगल बादशाह बन जाता है। किसके नाम से? ये अपना नाम बदल कर क्या कर लेता है? बहादुर शाह। क्या कर लेता है भाई? बहादुर शाह अपना नाम बदल कर लेता है और बहादुर आमेर की गद्दी पर से कहा जाता है कि ये विजय सिंह को बैठा देता है। शासक बनने के बाद बहादुर शाह कहाँ जाता है? जब आमेर जाता है। आमेर जाने के पश्चात विजय सिंह को गद्दी से हटाता है, हटाकर किसको? विजय सिंह को देता है और आमेर का नाम बदलकर इस्लामाबाद या मोमिनाबाद कर देता है। क्या कर देता है? मोमिनाबाद कर देता है। क्या हुआ है क्या? मोमिनाबाद कर देता है। ठीक है, गद्दी पर से हटा देता है और इसका नाम बदल कर क्या करता है? मोमिनाबाद कर देता है, मोमिनाबाद कर देता है। ठीक है, चलिएगा। इसके पश्चात क्या होता है कि ये देवारी समझौता होता है 1708 में। कब होता है देवारी समझौता? होता है 1708 में। देवारी समझौता किस किस के मध्य होता है? मेवाड़ का अमर सिंह सेकंड। कौन सा वाला? मेवाड़ का अमर सिंह सेकंड, मारवाड़ का अजीत सिंह और आमेर का सवाई जय। इन तीनों के मध्य क्या होता है? देवारी समझौता। क्या होता है भाई? देवारी समझौता होता है। इस समझौते के तहत पुनः शासक बनता है कौन? सवाई जयसिंह। पुनः शासक कहाँ का बन जाता है? आमेर का। और कहा जाता है उसको विजय सिंह, इसका छोटा भाई था, उसको पकड़कर उतार लेता है, गद्दी पे से हटा देता है। हटा देने के पश्चात कहा जाता है उसको क्या करता है? उसको कुछ नहीं करता, वहां पर विजयगढ़ी नामक एक महल था उसमें कैद करवा को कैद करवा देता है, विजय सिंह कैद करवा देता है विजयगढ़ी महल में। अगले पड़ गया। अब आगे बढ़ते हैं देखिए, और पुनः शासक कौन बन गया अब? ठीक है, विजयगढ़ी महल में। और इसी को किसी को चीमाजी भी कहा जाता है, चीमाजी के नाम से। पश्चात बात करें प्यारे दोस्तों तो भरतपुर के उत्तराधिकारी संघर्ष में भाग लेता है। ये इसमें भाग लेता है, भरतपुर के उत्तराधिकारी संघर्ष में भाग लेने लेने जाता है। किसके कहने पर जाता है? ये जाता है कि मोहम्मद शाह रंगीला के कहने कहने पर।
मोहम्मद शाह रंगीला के कहने पर यह भरतपुर के उत्तराधिकारी संघर्ष में भाग लेता है, जिसके में कहा जाता है बदन सिंह और मोहकम सिंह। किसके बीच होता है? बदन सिंह और मोहकम सिंह के बीच उत्तराधिकारी संघर्ष होता है। संघर्ष में भाग लेने के पश्चात ये जाता है, बदन सिंह को शासक बना देता है। बदन सिंह को शासक बनाने के पश्चात कहा जाता है बदन सिंह को सवाई जयसिंह। कौन प्यारे दोस्तों? सवाई जयसिंह ब्रजराज की उपाधि देता है और डीग की जागीर देता है। क्या देता है? डीग की जागीर देता है। कौन देता है? कौन देता है? सवाई जयसिंह। किसको? बदन सिंह। में आया बदन सिंह कहाँ का? भरतपुर का। कहाँ का? बदन सिंह कहाँ का? भरतपुर का। उसको डीग की जागीर देता है और ब्रजराज की उपाधि देता है। होगा ये डीग की जागीर देता है। इससे खुश होकर कौन? मोहम्मद शाह रंगीला। कौन? मोहम्मद शाह रंगीला इसको राज राजेश्वर राजाधिराज की उपाधि देता है। किसको? सवाई जयसिंह। अब ये उपाधि किसके द्वारा? मोहम्मद शाह रंगीला यानी मुगल बादशाह के द्वारा किसको दी जा रही है? सवाई जयसिंह को। आया पल्ले पड़ा कुछ आ गया। अब कहा जाता है कि ये तो हो ही गया। अब कंडीशन होती है कि इसने, अर्थात कौन, सवाई जयसिंह को कहा जाता है कि यहाँ पर मालवा के सूबेदार दी जाती है। पहले बार तीन बार ये मालवा का सूबेदार बनाया जाता है। कितनी बार बनाया जाता है भाई? तीन बार मालवा का सूबेदार बनाया जाता। पहला बनाया जाता 1713 में, उस समय मुगल बादशाह था फर्रुख शियर। कौन था? फर्रुख शियर मुगल बादशाह था। दूसरी बार जो बनाया जाता है, कहा जाता है दूसरी बार सत्रह सौ उनतीस में बनाया जाता है। कब बनाया जाता है? सत्रह सौ उनतीस तीस में इसको कहाँ का बनाया जाता? मालवा का सूबेदार बनाया जाता। उस समय मोहम्मद शाह रंगीला था। और तीसरी बार जब बनाया जाता सत्रह सौ बत्तीस में। कब बनाया जाता भाई? सत्रह सौ बत्तीस में मुगल बादशाह के द्वारा कौन से? मोहम्मद शाह रंगीला। अर्थात दो बार, अंतिम दो बार सत्रह सौ उनतीस तीस और सत्रह सौ बत्तीस में इसको क्या बनाया गया? मालवा का सूबेदार बनाया गया। तब मुगल बादशाह कौन था? मोहम्मद शाह रंगीला। और पहली बार जब बनाया गया तो उस समय कौन था? फर्रुख। भाई समझ में आया? पल्ले पड़ा। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं मुगल बादशाह। और बात करें, कहा जाता है कि यहाँ पर मुगल और मराठा के बीच के बीच सवाई जयसिंह और वैसे देखा जाए तो सवाई जयसिंह और मराठाओं के बीच संघर्ष। और कहा जाता है कि यहाँ पर क्या याद रखना आपको, पीएमआर, ये युद्ध होते हैं। कितने युद्ध होते हैं? तीन युद्ध होते हैं। कितने युद्ध होते हैं भाई? तीन युद्ध। पहला युद्ध तो है पिलसूद का युद्ध, दूसरा मंदसौर का युद्ध, तीसरा होता है रामपुरा का युद्ध। कहाँ का युद्ध होता है? पहला होता है सत्रह सौ पंद्रह में। कब होता है भाई? सत्रह सौ पंद्रह। दूसरा होता है सत्रह सौ सत्रह सौ कब होता है मेरे दोस्तों? सत्रह सौ तैंतीस में। और जो तीसरा होता है सत्रह सौ पैंतीस में होता है। इसी के बीच एक घटना और घटित होती है, वो घटना घटित होती है हुरडा सम्मेलन। क्या होता है? हुरडा सम्मेलन हो जाता है। ठीक है, हुरडा सम्मेलन में कहा जाता है कि प्यारे दोस्तों ये किस किस के बीच होता है संघर्ष। पहले युद्ध में ये जीतता है। कौन जीतता है? सवाई जयसिंह जीतता है, मराठाओं को पराजित करता है। और मराठाओं को पराजित करने के पश्चात दूसरे युद्ध में और तीसरे युद्ध में खुद पराजित होता है। कौन होता है? सवाई जयसिंह पराजित होता है। दूसरे और तीसरे युद्ध में कौन पराजित होता है? सवाई जयसिंह पराजित होता है। हाँ।
विजय सवाई जयसिंह, विजय मराठा, विजय मराठा है ना, विजय सिंह, विजय का मतलब है कौन, जीतना ना, ठीक है। यहाँ पर क्या है, वो नहीं है, वो वाली विजय नहीं है, यहाँ पर जीतना क्या है बेटा। इसके बाद हुरड़ा सम्मेलन होता है। क्यों होता है इस, देखिए मंदसौर के युद्ध में पराजित हो जाता है, पराजित हो जाता है ये एक संगठन बनाता है। इसका संगठन राजस्थान के राजाओं को बुलाता है। ये क्या सोचता है, इसके दिमाग की उपज थी कि सवाई जयसिंह, सवाई जयसिंह के दिमाग की उपज ये थी कि मैं सारे मिलकर, यानी कि जितने भी राजा है, हिंदू शासक है, राजपूत राजा है, सारे मिलकर किस पर आक्रमण करेंगे भाई, मराठाओं पे आक्रमण करेंगे। उसी के चक्कर में क्या करता है ये कि एक सम्मेलन बुलाता है और सबको एकत्रित करने की सोचता है। सम्मेलन में किसको, राजाओं को बुलाता है, और राजाओं को बुलाता है तो कहा जाता है कई सारे राजा भाग लेने आते हैं इसमें। और ये होता है सत्रह जुलाई सत्रह सौ चौंतीस। कब बुलाता है? सत्रह जुलाई सत्रह सौ चौंतीस को हुरला नामक स्थान पर सम्मेलन का आयोजित, आयोजन करवाया जाता है, जिसके बारे में कहा जाता है इसकी अध्यक्षता, इसकी योजना जब बनाई गई थी, इसकी अध्यक्षता करने के लिए कहाँ के प्यारे दोस्तों, मेवाड़ के, मेवाड़ के संग्राम सिंह को नियुक्त किया था। अध्यक्ष किसको बनाया था? मेवाड़ के संग्राम सिंह को नियुक्त किया था। लेकिन कहा जाता है संग्राम सिंह की मृत्यु हो जाती, उसका बेटा जो पुनः बाद में शासक बनता है जगत सिंह। कौन शासक बन जाता है? जुलाई के बाद उसकी मृत्यु हो जाती है, मर जाता है। मर गया तो वहां से तो लाएंगे नहीं, कहाँ से, आजा की नरक लोगों में से आजा की राजा बन इधर ये अध्यक्षता कर जा फिर चले जाना, ऐसा तो ही नहीं। तो दूसरा शासक उसके बाद कौन बनता है? जगत सिंह शासक बनता है, तो वो अध्यक्षता करता है। इधर सम्मेलन की योजना किसके द्वारा? सवाई जयसिंह के द्वारा बनाई गई। और इसमें कहा जाता है कि वर्षा काल के बाद, इसमें फिक्स होता है कि वर्षा काल जुलाई में बरसात प्रारंभ हो जाती, इस वर्षा काल के बाद हम रामपुरा कोटा में एकत्रित होंगे। अपना रामपुरा है ना, कहाँ है? कोटा में है ना, रामपुरा कोटा में एकत्रित होंगे और मराठाओं के खिलाफ आक्रमण करेंगे। ऐसी योजना बनाई जाती है कई सारे राजाओं के द्वारा। इस सम्मेलन में भाग लेने आता है बीकानेर का जोरावर सिंह आता है, सॉरी हाँ बीकानेर का जोरावर सिंह आता है, जोधपुर का अभय सिंह आता है, ठीक है, बूंदी का दलेल सिंह आता है, कोटा का दुर्जन साल आता है। ये सारे लोग इसमें भाग लेने के लिए आते हैं, ठीक है, सारे लोग भाग लेते हैं। और जगत सिंह अपना मेवाड़ का था ही सही, और जय सिंह कहाँ का था, अपने कहाँ का था, आमेर का था ही सही। इन सारे लोगों ने मिलकर एक योजना बनाई और इसी योजना के तहत क्या होता है प्यारे दोस्तों, युद्ध करने की योजना बनाते हैं। उसके बाद में कौन सा युद्ध होता है? ये रामपुरा का युद्ध। कौन सा युद्ध होता है? रामपुरा का युद्ध होता है। ये जुलाई की बरसात खत्म हुई और बरसात खत्म होने के पश्चात ये जाकर सेना लेकर वहां अड़ जाता है। उसने सबको फोन करके कह दिया कि आ जाओ, मिसको लेकर होगी, बोले आ जाओ कि लड़ने चल रहे हैं हम, लेकिन कोई नहीं आया, कोई नहीं आया। इस कारण बेचारा इकल्ला चना क्या पहाड़ फोड़ेगा, है? मराठाओं की वहां पे अच्छी सेना और इधर इसके पास बहुत कमजोरी थी, कारण कहा जाता है इसकी पराजय हो, क्या हो जाती है यहाँ पराजय होता है। समझ में आ गया, तीनों युद्ध समझ में आ गए। अब क्या कंडीशन प्यारे दोस्तों, पश्चात ये बूंदी के उत्तराधिकारी संघर्ष में भाग लेता है। किसमें भाग लेता है? बूंदी के उत्तराधिकारी संघर्ष में। अब कहा जाता है इसकी एक बहन थी अमर कंवरी। कौन थी? सवाई जयसिंह की बहन अमर कंवरी। अमर कंवरी का विवाह हुआ किसके साथ? बुद्ध सिंह के साथ। किसके साथ हुआ? बुद्ध सिंह। कहाँ का? बूंदी का। कहाँ का? बूंदी का। ठीक है, समझ में आ गया। अब इनके कोई पुत्र पैदा नहीं हुआ, पुत्र पैदा नहीं हुआ तो एक पुत्र गोद लिया, एक पुत्र गोद लिया जिसका नाम क्या? दलेल सिंह। ये कहा जाता है ये करवर के, करवर के सालिम सिंह का पुत्र था। किसका पुत्र था भाई? ये करवर के सालिम सिंह का पुत्र था। किसका पुत्र था? सालिम सिंह का पुत्र था। याद रखना, करवर के सालिम सिंह का पुत्र था। अब कहा जाता है कि ये तो ले लिया, उत्तराधिकारी घोषित करेंगे, बाद में मर जाएगा तो राजा कौन बनेगा? ये बनेगा। अब कालांतर में कहा जाता है बुढ़ापे में जाके तो एक पुत्र प्राप्त हो जाता है। कौन? उमेद सिंह। कौन प्राप्त होता? उमेद सिंह। कौन प्राप्त हो जाता? बुढ़ापे में जाके, जब पहले तो हुआ ही नहीं तो उन्होंने सोचा कि अपना कुछ होना ही नहीं है, तो कहा जाता है एक चंपावतों की रानी थी, तो इसको एक पुत्र प्राप्त हो जाता, ठीक है, दूसरी रानी से प्राप्त हो जाता, ये तो कोई था ही नहीं, लेकिन रानी से इसको क्या प्राप्त हो जाता भाई? उमेद सिंह का जन्म हो जाता। उमेद सिंह का जन्म हो जाता और जन्म हो जाने के पश्चात अब ये सोचता, ठीक है, अब इसने सोचा बूंदी की राजनीति में से हमारा हस्तक्षेप हट जाएगा, हटेगा नहीं है, बरण मरीर बस बुढ़ापा आ ही गया था, बहन का लगभग टाइम पूरा हो ही नहीं वाला था, तो कहा जाता है अमर कंवरी अब पुत्र है ही नहीं कि, तो ये क्या करता है, बूंदी का राजा ये बनेगा, बनेगा नहीं बनेगा, दिमाग लगाता है अपनी पुत्री, किसका? अपनी पुत्री, पुत्री कौन? कृष्णा कुमारी का विवाह किससे कर देता है? दलेल सिंह की। उधर की बूंदी में भी अपन बने रहेंगे, वहां भी अपना हस्तक्षेप कर सकेंगे, अर्थात वहां भी अपना अपन कहेंगे जैसे ही चल सकेंगे बूंदी वाले भी। तो ये अपना अपनी पुत्री का विवाह किसके साथ कर देता है? दलेल सिंह के साथ कर देता है, जो गोद लिया हुआ था, दत्तक पुत्र था ये, इसका बुद्ध सिंह हाड़ा का किस वास्तविक पुत्र कि, किसका था? करहड़ के सालिम सिंह का वास्तविक, ठीक है, लेकिन इसने गोद ले लिया तो इसका दत्तक पुत्र हो जाएगा। अब कंडीशन क्या? कंडीशन ये होती प्यारे दोस्तों, अब ये और ये तो चाहे कि इसको राजा बनाओ, उत्तराधिकार संघर्ष तो होगा ना इनके बीच, ठीक है, ये और ये दोनों तो चाहे कि इसको राजा बना, इसको नहीं बनाए, और इधर से ये जोर लगाए कि इसको राजा बना, दोनों में खिंच गई भाई बहनों में खिंच गई, खिंच गई तो कहा जाता है एक बार तो ये आके इसको राजा बना के भी चला जाता, कौन? जयसिंह आता, ठीक है। अब कहा जाता है इसी चक्कर में अमर कंवरी क्या करती, मराठा मल्हार राव के पास, उसको जीत नहीं सकते थे भाई, डोना आदमी, सवाई जयसिंह डोना आदमी, उसको जीतना आसानी का काम है नहीं। अब आसानी का काम नहीं है तो कहा जाता है प्यारे दोस्तों, तो अमर कंवरी किसके, ये अमर कंवरी है, ये मराठा के पास राखी भेजती। राखी का मतलब क्या है कि राखी इसलिए भेजती, आओ हमारी सहायता करो, और किसको राजा बनाओ, उमेद सिंह को। तो राजा बनाओ, उमेद सिंह को राजा बनाओ। और इसके बदले में कहा जाता है मराठा छह लाख रुपए लेते हैं। कितने? राखी वाखी एक तरफ दर की है, पैसे चाहिए अपन को तो बाप बड़ा ना भैया, सबसे बड़ा रुपया, इधर पैसे चाहिए, और छह लाख रुपए लेते हैं मराठे, किससे? अमर कंवरी। ठीक है, आए, दलेल सिंह को हटाया, उमेद सिंह को शासक बनाया। किसको शासक बनाया भाई? उमेद सिंह को शासक बनाया। समझ में आ गया? उमेद सिंह शासक बन जाता है। शासक बन जाने के पश्चात ये कहाँ चुप बैठने वाला था भाई, कहाँ चुप बैठने था? अब शासक तो बन ही गया। अब शासक बनने के बाद क्या कंडीशन होती? कंडीशन ये होती, उधर से मराठा है कि क्या है कि कर दोगी आपने, हम हमने आपका साथ दिया है, जिताया आपको, राजा बनाया, तो वार्षिक टैक्स तो देना पड़ेगा ना आपको। क्या देना पड़ेगा? एनुअल टैक्स तो देना पड़ेगा आपको। ठीक है भाई ले जाओ। एक चौथाई हुआ करता था उसमें, जिसको चौथाई कर कहा जाता था, क्या कहा जाता? चौथाई कर वसूल किया जाता। ठीक है कि ले जाओ। थोड़े दिन बाद मुगलों की तरफ से सैनिक आया, कर दो, है? कर दो, क्यों दो? उधर ले गए थे ना अभी तो थोड़े दिन पहले तो आकर ले गए कि अपने आदमी थे। किसके आदमी ने? अपने आदमी नहीं थे, वो मराठा थे, अपना मुगल है क्या? वो तो मराठा लेकर गए आपसे, अपना मराठा नहीं है कि अपना मुगल है, कि देना पड़ेगा। तो फिर क्या हमें हम बाबा जी का टुल्लू वेट लाऊंगा या बेटा बेटा इधर आधे को आप ले जाओ, आधा का आप ले जाओगे, यहाँ के बे, बेटा बेटा मैं क्या करूंगा, भजन कीर्तन करूंगा, सीताराम सीताराम है ये करूंगा क्या, रियासत को कैसे चलाऊंगा? कहा जाता है प्यारे दोस्तों इसी चीज को लेकर इनमें क्या होता है, एक समझौता होता है। क्या होता है? एक समझौता होता है। क्या होता है? समझौता होता है। और ये समझौता कौन सा प्यारे दोस्तों, एक समझौता जिसे धौलपुर समझौता कहा जाता है। क्या कहा जाता है? धौलपुर समझौता। क्या कहा जाता है प्यारे दोस्तों? धौलपुर समझौता कहा जाता है। इसको क्या कहते हैं? धौलपुर समझौता कहा जाता। और धौलपुर समझौता होता ये सत्रह सौ इकतालीस में। कब होता? सत्रह सौ इकतालीस में। किन किन के मध्य होता प्यारे दोस्तों ये धौलपुर समझौता जो होता प्यारे साथियों, ये होता एक तरफ तो किस किस के बीच, मराठा बुलाए, किसके बीच? एक तरफ तो मराठा और दूसरी तरफ कौन? मुगल। कौन? मुगल। कौन प्यारे दोस्तों? एक तरफ तो मराठा और एक तरफ मुगल, दोनों के बीच क्या हो जाता? समझौता होता। क्या होता भाई? समझौता होता। और इसमें क्या किया जाता? कर निर्धारण करने की शर्तें लिखी जाती। शर्तें क्या रखी जाती प्यारे दोस्तों, यहाँ पर ध्यान से सुनिए।
शर्तें क्या, अब आप देख रहे हैं यहाँ पर, अब आपका राजस्थान किस प्रकार का दिखता है, इस तरीके का राजस्थान दिखता है, दिखता है नहीं दिखता? राजस्थान का मैप सभी ने देखा है, ठीक है। अब यहाँ पर इस तरीके का राजस्थान दिखता, और इस राजस्थान में क्या करें प्यारे दोस्तों, इस राजस्थान की बात करें, राजस्थान में आपकी एक नदी निकल कर जा रही यहाँ से, कौन सी नदी, यहाँ से चंबल नदी आती है, और चम चलिए यहाँ से चंबल नदी निकल कर आ रही है इस तरीके से, यहाँ से निकल कर इस तरीके से निकल कर जा रही है, जा रही है ना इस तरीके से। चंबल नदी का मैप देखा आपने, इस तरीके से चंबल नदी निकल कर इस तरीके से जा रही है। अब बूंदी यहीं पड़ता है अपना चंबल के इधर ही, यहीं पड़ता है ना, पड़ता है नहीं पड़ता, वहीं कर मांग रहे हैं बूंदी रियासत में कर मांग रहे हैं ना, पहले कोटा हुआ ही नहीं करता था, कोटा था ही नहीं, बूंदी हुआ करता था पहले, क्या थी अपने बूंदी था ही नहीं, अरे कोटा था ही नहीं, तो बूंदी हुआ करता था। तो इधर वाला क्षेत्र भी मालवा तक बूंदी का ही क्षेत्र आता था, इधर वाला भी क्षेत्र किसका, बूंदी का ही क्षेत्र था। तो कर का निर्धारण अब क्या कैसे किया जाए कि कर का निर्धारण जो किया गया प्यारे दोस्तों, कैसे किया जाए कि इधर वाले क्षेत्र में, इधर वाले क्षेत्र में यहाँ का वाला क्षेत्र है, इधर कौन लेंगे, मुगल, कौन लेंगे, मुगल, कौन लेंगे ऊपर वाले क्षेत्र में, चंबल नदी के उत्तरी वाले भाग में कौन कर वसूलेंगे, मुगल, और चंबल के दक्षिण वाले भाग में, इधर वाले भाग में कौन कर वसूलेंगे, मराठा, कौन, मराठा कर वसूली करेंगे। इस तरीके से समझौता होता है, कौन सा, धौलपुर समझौता, जिसे धौलपुर, धौलपुर में हुआ था, इस कारण इसे क्या कहा गया, धौलपुर समझौता कहा गया। ये किसके क्यों हुआ था, कारण क्या था इसका, ये किस लिए हुआ था भाई, ये बूंदी में, में प्यारे दोस्तों, बूंदी, बूंदी रियासत में, रियासत में मुगल व मराठा के मध्य कर वसूली को लेकर हुआ। इसको लेकर, कर वसूली को लेकर हुआ। क्यों हुआ था ये, कर वसूली को लेकर, समझ में आ गया क्यों हुआ वही समझौता, कर वसूली को लेकर हुआ, जिसमें उत्तरी भाग में, चंबल नदी के उत्तरी भाग में तो कौन वसूल करेगा कर, मुगल वसूल करेंगे, और दक्षिणी भाग में कौन करेगा भाई, मराठा वसूल करेंगे। ये समझौता हो जाता है। आगे समझ में। अब कहा जाता है प्यारे दोस्तों, ऐसे तो ये जिंदगी भर अपने फटे में ही पांव अड़ाया इसने, इसका काम कोई नहीं है जय सिंह का, ये दूसरे के फटे में ही पांव अड़ाता है हर जगह। क्या किया, नेक्स्ट बात करते हैं।
इसके बाद ये कहाँ जाता है भाई, कहाँ जाता तो कहाँ है, एक गंगवाना का युद्ध हुआ था। कौन सा युद्ध हुआ था? गंगवाना का युद्ध। और गंगवाना का युद्ध होता है किस किस के बीच? नागौर और बीकानेर के बीच। किस किस के बीच होता है? नागौर। नागौर का बख्त सिंह और बीकानेर, नागौर का बख्त सिंह था। और बख्त सिंह के पश्चात कहा जाता है जो बीकानेर का शासक था जोरावर सिंह। कौन था? जोरावर सिंह। अब ध्यान से सुनिएगा, गंगवाना का युद्ध कौन सा, कौन सा प्यारे दोस्तों? गंगवाना का युद्ध। गंगवाना का जो युद्ध होता है वो किस किस के बीच होता है देखिएगा। गंगवाना का युद्ध, और गंगवाना का युद्ध हुआ प्यारे दोस्तों, एक तरफ तो नागौर बख्त सिंह, कौन था यहाँ का? बख्त सिंह। कौन शासक था इस समय? नागौर का शासक है। ये कहाँ का? नागौर का। कहाँ का प्यारे दोस्तों? नागौर का। वर्सेज किसके बीच होता है? जोरावर सिंह के बीच होता है। जोरावर, जोरावर सिंह। जोरावर सिंह कहाँ का शासक भाई? बीकानेर का। कहाँ का है ये? बीकानेर का। कहाँ का प्यारे दोस्तों? बीकानेर का। इन दोनों के बीच में ये युद्ध होता है। ठीक है, समझ में आ गया। अब इन दोनों के बीच में ये युद्ध होता तो कहा जाता है इसका साथ देने के लिए, साथ देने के लिए कहा जाता है ये जोधपुर का शासक था अभय सिंह। कौन था? एक तरफ तो जोधपुर का शासक तो किसका साथ देने जाता? नागौर के बख्त सिंह का। जोधपुर का शासक इसका साथ देने के लिए, इसका साथ देने के लिए कौन आता आपका? जोधपुर का अभय सिंह। इस समय कौन था? अभय सिंह। कौन था भाई? अभय सिंह जोधपुर का। ये कहाँ का? इसका साथ देने के लिए कौन आया? जोधपुर का अभय सिंह। कहाँ का शासक था ये? जोधपुर या मारवाड़ का। कहाँ का प्यारे दोस्तों? जोधपुर का। समझ में आया? और इधर से इस भाई साहब का साथ देने के लिए, जोरावर बीकानेर वाले का साथ देने के लिए कौन आता है? आपका सवाई जयसिंह। कौन आता? सवाई जयसिंह। कौन आता भाई? सवाई जयसिंह इसका साथ देने के लिए आता। ठीक है, ये कहाँ का था? जयपुर का। कहाँ का था ये? जयपुर या आमेर का शासक था। ये कहाँ का था? जयपुर या आमेर का शासक था। इस समय कहा जाता है यहाँ पर विजय कौन होता है? यहाँ पर जोरावर सिंह की विजय हो जाती है। किसकी विजय हो जाती है भाई? यहाँ पर जोरावर सिंह या बोले तो सवाई जयसिंह की, दोनों के विजय हो जाती। कौन से युद्ध में? गंगवाना के युद्ध में कहा जाता है प्यारे दोस्तों। सहायता से कौन जीत लेता? बीकानेर का जोरावर सिंह जीत लेता है। क्या गया? ये युद्ध जीत लिया। जीत लेने के पश्चात कहा जाता है कि क्या करता है ये सवाई जयसिंह विजय होता है। और ये किसकी सहायता से जीतता है? सीधी सी बात है, जोरावर सिंह किसकी सहायता से जीतता है भाई? सवाई जयसिंह की सहायता से जीत का साथ देता है ये कि बीकानेर की राजनीति में भी इसका हस्तक्षेप हो जाता है। राजनीति में, बीकानेर की राजनीति में भी हस्तक्षेप हो जाता है। पहले भरतपुर की देखी अपने, फिर बूंदी की राजनीति देखी, उसके बाद बीकानेर में भी टांग अड़ाई इसने, है ना। पहले पहले कहाँ पर मुगलों की, मराठाओं से टांग अड़ा रहा था, अर्थात दूसरे के पट्टे में पांव दिया इसने और खुद के लिए कुछ नहीं किया। सीधी सी बात है, एक एक काम जरूर किया है, देवारी समझौता, वो खुद के लिए किया था इसने। देवारी समझौता खुद के लिए किया था, खुद शासक बनने के लिए किया था। के लिए क्या था भाई? खुद शासक बनने के लिए करवाया था। किस किस के बीच? एक तो मेवाड़ वाला शासक जो कौन था, अमर सिंह सेकंड, और इसके पश्चात अजीत सिंह मारवाड़ का शासक, और इसके बीच अर्थात जय सिंह के बीच ये जरूर इसके लिए हुआ था। बाकी का कार्य किसके बीच होता है, ये सारी घटनाक्रम किसके बीच देखता है?
समझ में आ गया? पहले बड़ा कुछ। अब क्या करता है कि यही अंतिम हिंदू शासक माना जाता है जो अश्वमेघ यज्ञ करवा, क्या करवाता है भाई? यह कौन प्यारे दोस्तों, अश्वमेघ यज्ञ करवाने वाला कौन सा शासक होता है? अश्वमेघ यज्ञ। बात करें, चलिएगा बात करें प्यारे दोस्तों, अश्वमेघ यज्ञ, अश्वमेघ यज्ञ अच्छे काम भी करवाता है ना, काम करवाएगा इसे अश्वमेघ यज्ञ। अश्वमेघ यज्ञ किसके द्वारा करवाया गया? 1740 के। कब करवाया गया भाई? 1740 के आसपास इसके क्या करवाया गया? 1740 में। कब करवाया गया? अश्वमेघ। अश्वमेघ यज्ञ क्या होता है पहले मैं जानकारी देता हूँ। अश्वमेघ यज्ञ आप जानते हो, जानते हो ना अश्वमेघ यज्ञ क्या होता है? क्या होता है? घोड़ों का उत्सव, राज्य में घोड़ों का उत्सव। तो रामायण देखी होगी तो रामायण में क्या देखा तुमने? पर्यावरण की शुद्धता के लिए, और नहीं पता। चलिए भाई, अश्वमेघ यज्ञ किया जाता है। अश्वमेघ यज्ञ तो पर्यावरण शुद्धि के लिए किया जाता है, लेकिन ये होता है अपने आप को उपाधि धारण की जाती है। इसके बाद 1008, 10,008 ऐसी उपाधियां कुछ धारण की जाती है राजाओं के द्वारा। ठीक है, तो अपन कहते हैं ना श्री श्री 1008 फलाने राम जी पधार रहे हैं, पधार रहे ना, वो कहते ना, वो उपाधियां मिलती थी भाई, है ना। अब कहा जाता क्या कंडीशन, इस समय यहां पर अश्वमेघ यज्ञ कौन करवाता है? सवाई जयसिंह। कौन करवाता है भाई? सवाई जयसिंह। और सवाई जयसिंह यज्ञ करवाता है और उस घोड़े को छोड़ा जाता है साम्राज्य विस्तार के लिए। किसके लिए छोड़ा जाता है? अपने साम्राज्य विस्तार के लिए। अब मान लीजिए चार टाइल है मेरा साम्राज्य, ठीक है। अब मैंने क्या किया कि आसपास की सारी 8 9 10 टाइलियों को जीत लिया, जीत लिया ना, तो खुद का ही विस्तार हुआ ना। उसके बाद अब मेरे से आसपास के राजा तो वैसे डरने लगे, डरेंगे नहीं डरेंगे हैं, तो आना कि मेरे पाड़े में है, यही कहेंगे ना, कहेंगे नहीं कहेंगे, अब डरेंगे। उस कंडीशन में जब आसपास के राज्यों को जीत लेता है, कई सारे युद्धों में ये प्राप्त कर लेता है, फिर वो अश्वमेघ यज्ञ करवा लेता है। क्या करवाता है? अश्वमेघ यज्ञ। अश्वमेघ <laughs> यज्ञ का मतलब है साम्राज्य विस्तार करवा। उस घोड़े को जहां जहां वो घोड़ा जाएगा उसकी रखवाली की जाएगी, रखवाली की जाएगी। जहां जहां वो घोड़ा जाता वहीं वहीं तक उसका साम्राज्य का विस्तार हो जाता। एक साल के लिए, कितने साल के लिए? एक वर्ष के लिए वो घोड़ा छोड़ा जाता था। बोले वो यहाँ से पाकिस्तान चला जाए, पाकिस्तान भी अपना, फिर हाँ घूमता घूमता चढ़ता चढ़ता पाकिस्तान चला गया तो पाकिस्तान अपना, समझ में आ गया। तो जहां जहां वो जाता और उसके सिर पर यहाँ पर एक बोर्ड लगा दिया जाता। बोर्ड समझते हो ना, मतलब यहाँ पर्ची लग लिखकर या एक चुनौती दे दी जाती तो जो इसको पकड़ेगा उसको युद्ध करना पड़ेगा, किससे? भाई से।
किससे करना पड़ेगा भाई? सवाई जयसिंह। सीधी सी बात। अब सवाई जयसिंह करना चाहता है और उसकी चुनौती को स्वीकार करना चाहता है। रामायण में हुआ ना, यही तो हुआ था। क्या हुआ? लवकुश पकड़ लेते घोड़ा को, अश्वमेध यज्ञ श्री राम भगवान ने करवाया था, लवकुश पकड़ लेते हैं। अब पकड़ के क्या करते हैं, क्या करते हैं कि चुन, चुनौती को पढ़ते हैं। अरे ये इतना अहंकारी राजा कौन है, इतना अहंकारी राजा कौन, इसमें अहंकार की बू आ रही है किसमें? अरे इस चुनौती में अहंकार झलक रहा है और अहंकार झलकता है, इस कारण वो पकड़ लेते हैं। पकड़ोगे, छोटे बालक तो रहते हैं, पकड़ोगे, पकड़ते हैं, देख लेंगे कौन आता है। ये तो थोड़ा ही राम का है कि बुलाओगे राम को लड़ेंगे, बुलाओगे राम को लड़ेंगे। पहले जाकर सूचना दी गई, पहले तो उसके घोड़े के साथ रखवाली करते हैं, वही युद्ध कर लेते हैं, उन्हीं से युद्ध जीत जाए तो कोई दिक्कत ही नहीं। उन्होंने युद्ध किया, एक ही बाण में सुला के जाओ कि <laughs> है ना तुम्हारे राजा को लेकर आओ। फिर कौन आया? सुग्रीव, फिर लक्ष्मण आया, शत्रुघ्न आया, ये सारे सुला दिए, सुते रहो कि आराम से, हैं अमोघ बाण से सुला दिए सारे के सारे। और फिर फिर हनुमान जी आए। हनुमान जी सब व्यक्ति है भाई, ऐसा ही नहीं है, इन पर इस पे आक्रमण करने की तो इच्छा ही नहीं हो रही, आक्रमण करने की इच्छा नहीं हो, प्यार करने की इच्छा हो रही है किस बच्चों के ऊपर आक्रमण करने की इच्छा नहीं, कहीं कुछ तो गड़बड़ है, दया पता लगा कि कुछ तो गड़बड़ है। तो कहा जाता है कि वो हाथ जोड़कर गुरुदेव से विनती करते हैं और ईश्वर से कामना करते हैं कि वो वास्तव में देखते हैं ये तो क्या है, भगवान श्री राम के पुत्र हैं, ये देख लेते ना अपने मन में, उस कारण वो बंदी बन जाते हैं। क्या बंदी बन जाते हैं और सारी सेना क्या है, सुग्रीव उग्रीव दुनिया भर के बड़े बड़े योद्धा अंगद वगैरह सब क्या हो जाते हैं, ढेर हो जाते हैं, भरत वरत सब ढेर। अंत में श्री राम को आना ही पड़ता है, आना पड़ता है नहीं आना पड़ता? आए थे आके भाई वो भी यही करते हैं। सबसे पहले तो चातुर्यता पर प्रभावित होते हैं और उनकी चातुर्यता पर प्रभावित होने के बाद फिर क्या करते हैं, क्या करते हैं, वे प्यार करने की इच्छा कर रही है, युद्ध करने की नहीं। फिर भी वो तो उकसाते हैं, हैं? ठहरे हुए पानी में पत्थर न मार सा हो रहे हैं, दिल में हलचल सी मच जाएगी, वो वाली कंडीशन कर देते ना कि भाई संभल जाओ। तो संभलने के पहले उसको गुरु वशिष्ठ को याद पड़ते, दौड़ते हुए तुरंत आते हैं कि अब तो चुनौती किससे हो गई। वो आते हैं और बताते हैं कि क्या है क्या नहीं है, बात बचता जाता है। यही कंडीशन क्या होता है प्यारे दोस्तों, अब वही अश्वमेघ यज्ञ था रामायण में जो देखा आपने, उसी प्रकार से अश्वमेघ यज्ञ इसने करवाया था। इसका प्रमुख पुरोहित की बात करें, का प्रमुख पुरोहित कौन था भाई? इसका प्रधान पुरोहित जो था पुंडरीक रत्नाकर। कौन था? पुंडरीक। कौन था प्यारे दोस्तों? पुंडरीक रत्नाकर, रत्नाकर इसका प्रमुख पुरोहित था। और कहा जाता है इसमें घोड़ा जो पकड़ा था, किसकी बात करें? घोड़ा पकड़ा था, ये घोड़ा पकड़ा था कुंभाणी, कुंभाणी के दीप सिंह ने। किसने पकड़ा था? दीप सिंह कुंभाणी ने। किसने पकड़ा था? दीप सिंह कुंभाणी ने। किसने पकड़ा था? दीप सिंह कुंभाणी के द्वारा ये घोड़ा पकड़ा गया था। दीप सिंह कुंभाणी के द्वारा ये घोड़ा पकड़ा गया था, याद रखना प्यारे दोस्तों। बाद में युद्ध हुआ होगा, युद्ध के वही होते हैं जो होना होते। ठीक है प्यारे साथियों, तो ये अंतिम हिंदू शासक माना जाता है या राजस्थान का अंतिम हिंदू शासक माना जाता है जिसने अश्वमेध यज्ञ करवाया। क्या प्यारे दोस्तों, ने अश्वमेध यज्ञ करवाया। यह कौन? सवाई जयसिंह। यह अंतिम, अंतिम हिंदू शासक था जिसने, ने क्या करवाया? अश्वमेध यज्ञ करवाया, मेघ यज्ञ करवाया। ठीक है प्यारे दोस्तों, ये विशेष रूप आपको अंतिम हिंदू, ये कई बार पूछा भी जा चुका है, ये इंपॉर्टेंट भी लगा लेना। ठीक है, अंतिम हिंदू शासक कौन था, और इसका दूसरा प्रश्न ये बनता है, ये भी इंपॉर्टेंट लगा लेना। ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट लगा लेना इसको भी, क्योंकि ये भी यहाँ से पूछा जा चुका है, कई बार रिपीट हो चुका है। समझ में आ गया? पहले पढ़ा कुछ अश्वमेध यज्ञ क्या होता है, हैं? करवाओगे ना, फिर कौन सी उपाधि धारण करोगे तुम लोग? हैं, एक श्री श्री एक हजार आठ फलाना राम जी पधार रहे हैं, है ना, वो वाली कंडीशन। चलिए दोस्तों, पहले उसके लिए आसपास के राज्य जीतने पड़ेंगे, है ना। वो भाई अटका भी थप्पड़ दे ले, उठका भी थप्पड़ दे ले, दो तो जीत ले, आगे पाछा होगा जब देख लूंगा, है ना, ये वाली नहीं। चलिए बेटा, अब बात करते हैं, किसकी बात करने जा रहे हैं? स्थापत्य की बात करें, स्थापत्य कला की बात कर रहे हैं, सवाई जयसिंह स्थापत्य कला, स्थापत्य कला, स्थापत्य कला, स्थापत्य कला का विकास किस प्रकार से होता है, सबसे पहले क्या लेते हैं स्थापत्य कला में जो बात करने जा रहे हैं प्यारे दोस्तों, पहले हम ध्यान देते हैं के ऊपर जयपुर, जयपुर को ले लें, दिख रहा है, चलिए जयपुर की बात करें, जयपुर नगर, ठीक है। और जयपुर को जो बसाया गया था प्यारे दोस्तों अठारह नवंबर अठारह सौ सत्ताईस, अठारह सौ सत्ताईस लिख दो, अठारह सौ सत्ताईस, ठीक है। जयपुर नगर कब बसाया गया था? याद रह जाएगा पक्का। जयपुर आपकी राजधानी है ना, राजधानी है ना, राजधानी के बारे में इतना तो पता होना चाहिए कि भाई किस प्रकार से बसाया गया है, किसने बसाया, क्यों बसाया, क्या कारण था बसाने का, ये सारी चीजें ध्यान होनी चाहिए ना, ठीक है। और कहा जाता है कि ये पहला आधुनिक शहर माना जाता है, भारत का पहला आधुनिक शहर कौन? जयपुर। ये पहला आधुनिक शहर माना जाता है। इसके बसाने वाले कहा जाता है ये नौ चौकियों के आधार पर बसाया गया। किसके आधार पर बसाया गया? नौ चौकियों के आधार पर बसाया गया। किसके आधार पर बसाया गया भाई? नौ चौकियों के आधार पर बसाया, नौ चौगड़ियों के आधार पर बसाया गया, ठीक है। इसके जो प्रधान पुरोहित माने जाते हैं, इसको बनाने बनाने बसाने वाले जो प्रधान पुरोहित माने जाते हैं पंडित विद्याधर भट्टाचार्य। कौन? पंडित विद्याधर भट्टाचार्य। इसके सहायक आचार्य माना जाते हैं डी सिल्वा। कौन? पुर्तगाली एक आचार्य थे डी सिल्वा। कौन थे? डी सिल्वा, याद रखना, पुर्तगाली जो आचार्य थे वो डी सिल्वा थे, सहायक माने जाते हैं, याद रह जाएगा। ये नौ चौगड़ियों के आधार पर बसा हुआ है, के आधार पर ये प्रथम, भारत का प्रथम आधुनिक शहर माना जाता है। कौन? जयपुर, याद रह जाएगा। और जयपुर में आपको पता है कि यहाँ पर जयपुर की बात करें तो यहाँ पर क्या अलग अलग दरवाजे बनाए, क्या बनाए गए? अलग अलग दरवाजे बनाए गए। और दरवाजे अगर बंद कर दिए जाए कोई भी जयपुर से बाहर नहीं निकल सकता, ना अंदर जा सकता है। बने हुए ना Ghat gate, Ajmeri gate, Zorawar Singh gate, ऐसे बने हुए ना, बड़ी चौपड़ छोटी चौपड़, इस प्रकार से देखिएगा। बात करते हैं, किसकी बात करें प्यारे दोस्तों, सबसे पहले तो इसको बसाया किसने? सवाई जयसिंह ने बसाया। इसकी स्थापना करने वाला या संस्थापक बात करें, या स्थापना किसने की या बसाया किसने? बसाया भाई सवाई जयसिंह, सवाई जयसिंह, ठीक है, सवाई जयसिंह ने इसको बसा दिया। ये इसके आधार पर नौ चौगड़ियों के आधार पर, नौ चौगड़ियों पर बना नगर, बना नगर है। क्या है भाई, अभी बात करेंगे, चिंता मत करो, सब बताऊं। प्रधान पुरोहित, प्रधान पुरोहित प्रधान पुरोहित या प्रधान पंडित, पंडित पंडित विद्याधर भट्ट। कौन थे? विद्याधर विद्याधर भट्ट या भट्टाचार्य, ठीक है, याद रखना भट्टाचार्य। अब क्या देखते हैं, इसके सहायक पंडित या सहायक पुरोहित जो थे डी सिल्वा। कौन थे? डी सिल्वा। कौन थे? डी सिल्वा सहायक कौन थे? ये सहायक पुरोहित, सहायक पुरोहित, ठीक है। डी सिल्वा ये कहाँ के थे? पुर्तगाली। कहाँ के थे ये? पुर्तगाल के थे। कहाँ के थे ये? पुर्तगाली, ठीक है। ये प्रथम आधुनिक शहर माना जाता है। क्या माना जाता है भाई? ये प्रथम प्रथम आधुनिक शहर है। क्या है? आधुनिक शहर है, ठीक है। इसकी तुलना करें तो कहा जाता है चीन के नेटाल, ठीक है, नेटांग शहर से, और कहा जाता है इराक के बगदाद शहर से की, उनके आधार पर इसको बसाया गया है। आ गया। अब कहा जाता है कि इसकी नौ चौकड़ियां क्या होती है? ध्यान से, ये एक चौकड़ी, चौकोर डिब्बा, चौकोर, चौकड़ी का मतलब चौकोर, दूसरी, तीसरी, चौथी वर्ग, ये वर्गाकार होते हैं ना इस प्रकार के, ठीक है, चलेगा। और बात करें प्रकार के तरीके से ये बन गए, तरीके से नौ डिब्बे बनाए गए थे, इस पर इसका निर्माण किया गया, ये नौ चौकड़ियां बनाई गई थी। अब इसमें क्या होगा, गलियां, गलियां हैं, चौबारा, आना आना दोबारा, तेरा यहाँ गलियां होगी भाई, अरे गलियां रही होगी, सारी गलियां हैं। अर्थात ये इसकी सड़कें चौकोर पर काटती है। किस पर काटती है भाई? सड़कें चौकोर पर काट रही है, काट रही नहीं कट रही, ये ये समकोण पर काट रही सारी सड़कें, बन गई नहीं ये सड़कें, देखो सारी की सारी सड़कें बनेगी प्रकार से, समकोण पर काटेगी नहीं काटेगी, सारी सड़कें समकोण पर काट रही है, काटेगी नहीं काटेगी, इस तरीके से इसको कहा जाता है नौ चौकोर। आ गया। अब इसमें गेट होगा, एक गेट यहाँ बना दिया होगा, एक गेट यहाँ बना दिया होगा, दूसरा गेट यहाँ बना दिया होगा, तीसरा गेट यहाँ बना दिया, चौथा इधर, पांचवा, प्रकार से ये सारे गेट बंद करने के बाद क्या अंदर कोई घुस सकता है क्या अंदर? अजमेरी गेट, घाट गेट, जोरावर गेट, ये सारे नाम है वहां पर अभी भी है, है ना, ठीक है, है ना। और ये होता था बीच वाला जो भाग है, ये ये चौराया दिख रहा है आपको, ये वाला, ये वाला, इसको बोलते हैं चौपड़। क्या बोलते हैं? तो इस वाले भाग को क्या बोलते हैं जहाँ चौराया बनता है, इसको बोलते हैं चौपड़। क्या बोलते हैं भाई? चौपड़ बोलते हैं। तो बड़ी चौपड़, छोटी चौपड़, मध्य चौपड़, जो भी है वहाँ अलग अलग नाम दे रखे हैं, ठीक है। इस प्रकार से सबसे बड़ा मीना बाजार कहाँ लगता है? मीना बाजार कहाँ लगता है? दुनिया का सबसे बड़ा मीना बाजार कहाँ लगता है? यहीं पर लगता है, जयपुर। हाँ, बड़ी चौपड़ा जैसी भी चौपड़ा पर लगता है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है, सबसे बड़ा मीना बाजार कहाँ लगता है भाई? जयपुर में लगता है, याद रह जाएगा। चलिए आगे बात करें तो जयपुर समझ में आया, बसाया?
क्यों बसाया, कारण क्या था? जो यहाँ पर आर्थिक और सामाजिक स्थिति को सुदृढ़ करने के लिए तो बसाया गया था, ठीक है। और क्या प्रधान पुरोहित क्यों कौन थे? पंडित विद्याधर भट्टाचार्य, ठीक है। डी सिल्वा इसके सहायक थे, ठीक है, पुर्तगाली थे। और कब बसाया गया भाई, याद रह जाएगा पक्का, कहीं भी कर सकते हैं, हा? <laughs> अभी तो सामने ही है बेटा, है? ठीक है, कौन है याद रहे ना रे। चलो तीर में तुक्का लगाओगे, हैं? चलो तो ये सारी चीजें याद रह जानी चाहिए भाई, रह जाएगी ना पक्का। चले अब बात करते हैं पहले दोस्तों जयबाण तोप की। किसकी बात करें? जय बाण तोप, या बात करें रण बंका तोप, को क्या कहते हैं? जयबाण तोप या रणबंका तोप कहते हैं। आ गया जयबाण तोप या रणबंका तोप, यहाँ पर कहा जाता है जयबाण तोप लगी हुई। क्या लगी हुई है? जयबाण तोप। कहाँ रखी? जयपुर में। कहाँ रखी हुई है? जयपुर में। कहाँ? चलो चलेगा, चलो कोई नहीं। चलिए तो इसकी विशेषता देख लेते हैं जहां तक निकाल क्या क्या है। सबसे पहले इसका निर्माण किसने किया? निर्माण किसने करवाया? सवाई जयसिंह ने करवाया भाई। सवाई जयसिंह ने रणबंका तोप या जयबाण तोप का निर्माण करवाया। समझ में आया? अब सवाई जयसिंह ने इसका निर्माण तो करवा दिया। कहा जाता है प्यारे दोस्तों ये जो का वजन है पचास टन है। कितना? एक टन में कितने किलो? तो पचास टन में, अरे गणित पढ़ते हो यार, नहीं पढ़ते? अरे किस बातें करते हो यार, दिल तोड़ने वाली बातें मत किया करो। हाँ, इसका वजन किसकी बात करें? वजन तो कितना? पचास टन। कितना प्यारे दोस्तों? पचास टन इसका वजन माना जाता है। तो पांच हजार के जी, पूरी पचास हजार के जी। क्या हो गया? पचास हजार के जी, इतना वजन है इसमें, ठीक है, इतनी विशाल है, ठीक है। और कहा जाता, क्या कहा जाता? इसकी मारक क्षमता, मारक क्षमता तो एक ही बार देखा गया, कहा जाता है इसकी मारक क्षमता 35 किलोमीटर, लगभग 35 किलोमीटर, नहीं प्यारे दोस्तों 35 किलोमीटर या 22 मील, नहीं 22 मील, मील में देखा जाए तो लगभग उस जमाने में मायने रखता था भाई, बिना आधुनिक जमाने के 35 किलोमीटर 100 किलो वजन है। और इसमें जो बारूद भरा जाता, क्या प्यारे दोस्तों, बारूद कितना, बारूद कितना, सौ के जी, कितना, सौ के जी। और बात करें यहां पर गोला की बात करें, इसका गोला, गोला कितना भाई, 50 केजी का गोला, कितने केजी का, 50 केजी गोला, कितने केजी का दागा जाता भाई, 50 केजी का इसमें गोला दागा जाता, अर्थात 50 केजी वजन को कहां तक सेंड किया जा सकता है। चलिए तो यहां पर क्या करें प्यारे दोस्तों, देखिए मैं फोटो दिखाता हूं आपको, चलो एक, एक मिनट के लिए भाई, ये देखिएगा आप, है ना, थोड़ा सा साफ नहीं दिख, चलो एक और देख, चलिए भाई नहीं दिख जाएगा, दिख रहा है ना, देख लो जैसा भी दिख रहा है। ये है आपकी तोप, हाँ कौन जाएगा चलाने, जा रहे हो क्या, जा कोई ले ले, दिख रही है ना। अब ये रणबंका तोप है, कहा जाता है कि ये पहियों पर रखी हुई है, इस पर ये पहिए दिख रहे हैं, पहियों पर रखी हुई है। इसकी जो नाली है ये लगभग इसकी जो चौड़ाई है, इस नाली की चौड़ाई कितनी, अरे इस नाली की जो चौड़ाई है वो मानी जाती है लगभग 11 इंच की, 11 इंच। इस चौड़ाई कितनी मानी जाती है, 11 इंच। कितनी है, 11 इंच। अंदर की जो नाल है इसकी चौड़ाई कितनी मानी जाती है, 11 इंच। इसकी जो लंबाई यहां से वहां तक की लंबाई मानी जाती है 20 फीट। कितनी, 20 फीट। कितनी लंबाई है इसकी, लगभग 20 फीट मानी जाती है इसकी लंबाई। कितनी मानी जाती है भाई, लगभग 20 फीट की लंबाई है इसकी। कितनी, बीस फीट की लंबाई है। कितनी फीट की लंबाई है भाई? लंबाई बीस फीट लंबी है, ठीक है। और जो नाल की चौड़ाई वो कितनी है? ग्यारह इंच, याद रखना, ठीक है प्यारे दोस्तों। तो कितना बारूद एक साथ डाला जा सकता है? सौ केजी बारूद डाला जाता है। कितना डाला जाता है? सौ केजी बारूद डाला जाता है। और इसका जो गोला है, और सौ केजी बारूद डाला जाता है क्योंकि पचास किलो को फेंकने के लिए कोई तो बचेगा, जलेगा, है? सौ किलो को फेंक, पचास किलो को फेंकने के लिए आधा तो वहीं जलाना पड़ेगा ना। बंदूक की गोली चलती है तो एक गोली तो वहीं निमटती है, गोली चलती है, गोली नहीं निमटने मतलब क्या है कि बारूद एक तो वहीं पे स्पीड देने के लिए वो भी तो फटता है ना, वहां पे भी बारूद फटता है, वो, वो बारूद फटता है, एक टोटल तो सौ किलो भरा जाता है, पचास किलो दागा जाता है। और इसका जो एक बार दागा गया था, इसको कितनी बार दागा गया? एक बार। किसको? एक बार चलाया गया। कितनी बार चलाया गया भाई इसको? एक बार। कितनी बार चलाया गया? एक बार चलाया गया, चलाया गया। किसको? इस तोप को एक बार चलाया गया। इसका जो गोला है, इसका जो गोला है प्यारे दोस्तों, वो गिरा था चाकसू के निकट। कहां पर? चाकसू के निकट। कहां पर? चाकसू के निकट गिरा था, चाकसू के निकट। अरे चाकसू के निकट गिरा, ठीक है। इसका गोला कहां जाकर गिरा था? चाकसू के पास जाकर गिरा था। जो चाकसू है, चाकसू है ना जयपुर में, जानते हो चाकसू को? देखा कभी? नहीं देखा? कोई नहीं, ठीक है। चाकसू के निकट जाकर इसका गोला गिरा था। क्या गिरा था भाई? गोला, गोला गिरा। अब जहां पर गोला गिरा वहां पर आपको क्या होगा? खड्डा हो जाएगा, सीधी सी बात है। पचास किलो बारूद फटेगा, क्या कंडीशन होगी? अपन इतना सा फटाका चलाते हैं, इतना सा, क्या कंडीशन होती है? तो कानों के फाड़ने में तैयार हो जाता है। होता ही नहीं होता, होता ही नहीं होता, और वहां की धूल उठ जाती है, होती नहीं होती। जब इतना सा पटाखा अपन चला रहे हैं ना, बारूद पचास के जी, हाँ? पचास के जी बारूद जाकर फटेगा कोई किसी जगह तो विशाल गड्ढा हो जाएगा। और जहां पर जो गोला गिरा वहां पर क्या है, एक खड्डा हो गया। क्या हो गया? खड्डा हो गया। और खड्डा हो जाने के कारण उसमें कालांतर में पानी भर गया। क्या भरा? पानी भर गया। तो उसको गोलेलाव तालाब कहना है। क्या कहा जाने लगा? उसका नाम पड़ गया गोलेलाव। गोले के कारण खड्डा हुआ और उसको क्या नाम दे दिया? गोलेलाव तालाब। क्या नाम दे दिया? गोलेलाव तालाब नाम दे दिया, याद रह जाएगा। यहाँ पर चाकसू के निकट गोला जाकर गिरा, जहां पर, जहां पर गड्ढा, ठीक है, गड्ढा हो गया, क्या हो गया? गड्ढा हुआ, उसमें पानी भर जाने के कारण, पानी भरने के कारण गोलेलाव, गोले लाव तालाब बना। कौन सा तालाब बना भाई? अब प्यारे दोस्तों इसको एक ही बार चलाएगा, क्या एक ही बार चलाएगा? तो एक बार जब चलाया गया तो कहा जाता है कई सारे पशु पक्षी और महिलाओं की क्या है कि इस आवाज के कारण गर्भपात हो गया। क्या हो गया था? इसकी आवाज के कारण कहा जाता है गर्भपात हो गया, इस कारण इसे दूसरी बार चलाया ही नहीं गया, क्या का दूसरी बार परीक्षण ही नहीं किया गया, एक ही बार चलाया गया और चलाने के बाद इसने खतरनाक काम किया और इसी कारण इसे दूसरी बार चलाया नहीं गया। पर समझ में आ गया? पल्ले पड़ा कुछ? पल्ले पड़ा? चले आगे, चलिए समझ में आ गया तो ये हो गया आपके समझ में आया। चलिए नेक्स्ट बात करें, ये देख लिया आपने कौन सी तोप है ये आपकी, कौन सी तोप है? ये बाण तोप। कौन सी? ये बाण तोप कहाँ रखी हुई है? जयगढ़ दुर्ग। कहाँ? जयगढ़, काट दो, जयगढ़ दुर्ग जयपुर। कहाँ पर रखी हुई? जयगढ़ दुर्ग जयपुर रखी हुई। याद रह जाएगा, पता रह जाएगा भाई, पता पड़ गया आपको कहाँ रखी हुई है, कैसी है, कैसी दिखती है, देख लो आप, ठीक है। जाए तो देख के आना, देख किसी ने देखी? किसी ने भी नहीं, जाना जयपुर घूम के आना, है ना, देख के आना भाई, हमारे सर ने बताई थी भाई ऐसी ऐसी दिखती है, वास्तव में है या नहीं है, ठीक है। समझ में आया ना, पल्ले पड़ा कुछ? ये सारी चीजें आपको ध्यान रखनी है। इसी के द्वारा देखिएगा क्या करवाया जाता है भाई, सवाई जयसिंह के द्वारा क्या करवाया जाता है? शोर वेधशाला। बात करें, बात करें प्यारे दोस्तों, शोर वेधशाला एक जंतर मंत्र, शोर वेधशाला का निर्माण करवाया गया, शोर वेधशाला। शोर वेधशाला कहें या फिर इन्हीं को क्या कहते हैं? जंतर, जंतर मंतर, क्या कहते हैं? जंतर मंतर। क्या कहते हैं? जंतर मंतर कहते हैं। कितने स्थानों पर निर्माण करवाया गया इसके द्वारा? पांच स्थान। कितने जंतर मंतर बनवाए? पांच जंतर मंतर, पांच जंतर मंतर बनवाए, जंतर मंतर बनवाए, पांच जंतर मंतर बनवाए गए। किसके द्वारा? सवाई जयसिंह द्वारा, सवाई जयसिंह के द्वारा। सवाई जयसिंह के द्वारा पांच जंतर मंतर बनवाए गए। कहाँ कहाँ बनवाए गए भाई ये देखते हैं कहाँ कहाँ बनवाए जाते हैं। के द्वारा जो पांच जंतर मंतर बनाए गए वो कहाँ कहाँ बनाए गए देखिएगा। सबसे पहले बात करें पांच जंतर मंतर बात करें हम, पांच जंतर मंतर, ये देखिए पांच जगहों का, चार और पांच। सबसे पहले दिल्ली, कहाँ बनाया गया भाई? दिल्ली में बनाया, दिल्ली में बनाएगा। दूसरा जयपुर, कहाँ पर बनाया गया? तीसरा वाराणसी, कहाँ? वाराणसी। चौथा के बाद बात करें उज्जैन, कहाँ पर प्यारे दोस्तों? उज्जैन। उज्जैन के बाद कहाँ पर बनाया गया? बनारस। कहाँ बनाया गया? मथुरा। मथुरा, वाराणसी आ गया ना, मथुरा है ना, देखा। चलिए भाई, कहाँ कहाँ बनवाया गया भी? तो ये पांच जगहों पर, दिल्ली, जयपुर और वाराणसी और उसके बाद उज्जैन और मथुरा, पांच जगहों पर इसने क्या बनवाए थे? जंतर मंतर। क्या काम आते थे? ये खगोलीय गणनाओं के काम आते थे, ये सौर मंडल की गणनाओं के। इसलिए उस जमाने में भी ये विकसित हो गया था, ये दिमाग विकसित था या नहीं था, है ना? कंडीशन ये है प्यारे दोस्तों। अब क्या क्या जानकारियां हमें देखने को मिलती है देखिएगा। जयपुर कहा जाता है कि ये सबसे प्राचीन, क्या सबसे प्राचीन की बात करें, सबसे प्राचीन और सबसे पहले, सबसे पहले, सबसे पहले या प्रथम जंतर मंतर था ये। कौन सा? प्रथम जंतर मंतर, ठीक है। दूसरे की बात करें, ये सबसे बड़ा है, क्या ये सबसे बड़ा जंतर मंतर है, ये बड़ा जंतर मंतर है। इस पर कहा जाता है जयपुर वाले जंतर मंतर पर, इसकी बात करें प्यारे दोस्तों, जयपुर वाले जंतर मंतर पर वर्ष 2010 में, किसकी बात करें? 2000, वर्ष 2010 में, वर्ष 2010 में यहाँ पर यूनेस्को द्वारा, किसको प्यारे दोस्तों? यूनेस्को, यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर की सूची में शामिल किया गया। विश्व धरोहर की सूची में शामिल किया गया, सूची में शामिल किया, शामिल किया गया, किया गया। किसको शामिल किया गई? जंतर मंतर, जयपुर जंतर मंतर किया गया, विश्व धरोहर की सांस्कृतिक सूची में शामिल किया गया। याद रह जाएगा प्यारे दोस्तों, यहाँ पर ध्यान देखना क्या क्या है क्या।
चलिएगा भाई एक मिनट, देखिए ये आपका जंतर मंतर, यहाँ पर कई सारी चीजें, क्या है महल टाइप बना हुआ तो है, लेकिन यहाँ पर इस दुनिया भर की चीजें लगी हुई है। जंतर मंतर का मतलब ये नहीं कि एक ही जगह है, जंतर मंतर का ये सारी चीजें। यहाँ पर सम्राट यंत्र लगा हुआ है, क्या लगा हुआ है? सम्राट यंत्र लगा हुआ है, जो दुनिया की सबसे बड़ी घड़ी है। क्या है? दुनिया की, विश्व की सबसे बड़ी घड़ी इसी में है। कहाँ पर है? जयपुर में। ठीक है, याद रखिएगा, सम्राट यंत्र पर लगा हुआ है। घड़ी का फोटो नहीं आया अभी। यहाँ पर छाया पड़ती है, छाया के कारण टाइम दिखाया जाता है। क्या दिखाया जाता है भाई? टाइम दिखा जाता है। और देखते हैं वाला है जंतर मंतर है ये, तो कोई नहीं, थोड़ी बाद में बात करते हैं। चलिए, तो इस तरीके से कहा जाता है कि ये एक इस तरीके का ही एक यंत्र बना हुआ है जहां पर सम्राट यंत्र, क्या है? सम्राट यंत्र है, उसको क्या कहा जाता है? दुनिया की बड़ी घड़ी कहा जाता है। क्या? सम्राट यंत्र, तो सम्राट यंत्र, सम्राट यंत्र। और सम्राट यंत्र कहाँ है? जयपुर। कहाँ पर है? जयपुर में। और जयपुर को क्या कहा जाता है? दुनिया की, दुनिया की सबसे बड़ी घड़ी, सबसे बड़ी घड़ी, बड़ी घड़ी। ठीक है, ध्यान रखना है। ये क्या है आपका जंतर मंतर, ये जयपुर वाला जंतर मंतर। कौन सा वाला है ये? जयपुर जंतर मंतर। कौन सा वाला है भाई? ये है जयपुर जंतर मंतर। जंतर जंतर मंतर है जयपुर वाला जंतर मंतर है, जिसमें कई प्रकार के खगोलीय पिंडों का अध्ययन करने के लिए ये अलग अलग क्या लगे हुए हैं, अलग अलग यहाँ पर ये उपकरण लगे हुए हैं प्यारे दोस्तों के द्वारा ये प्राचीन समय में इन टाइम देखा जाता था। वहाँ पर सभी तरीके के यंत्र लगे हुए, सम्राट यंत्र है, उधर से कई सारे और भी यंत्र लगे। ठीक है, याद रह जाएगा, रहेगा नहीं रहेगा? पल्ले पड़ा कुछ?
ये है आपका क्या है, कहाँ कहाँ पर इसने पांच वेधशालाएं निर्माण किए, कौन कौन से स्थानों पर? दिल्ली, जयपुर, वाराणसी, उज्जैन, मथुरा। ये पांच चीजें याद रह जाएगी, पांचों जगह, पांचों में से प्रश्न पूछा जाता है निम्न कहाँ पर जयसिंह के द्वारा किसका निर्माण नहीं करवाया गया, वेधशाला का निर्माण नहीं करवाया गया, ऐसा प्रश्न आता है। नहीं वाला ज्यादा प्रश्न आता है, जिससे आपको पांचों ध्यान है तो आप आसानी से कर सकते हैं। ठीक है, इसमें 2010 में डॉक्टर यूनेस्को की विश्व धरोहर में शामिल किया गया है। समझ में आ गया, पल्ले पड़ा कुछ? ठीक है, चले आगे। चले प्यारे दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही काफी। बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट जोश और जुनून के साथ। बने रहे DJ sir classes के साथ। आगे की बातें हम करते हैं नेक्स्ट क्लास में प्यारे दोस्तों। ठीक है, धन्यवाद प्यारे।